हेलो ट्रेडर्स, बजाज ऑटो को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। हम दो पॉइंट्स पर इसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो हायर टाइम फ्रेम होगा एंड सेकंड होगा हमारा लोअर टाइम फ्रेम। एंड पहली चीज़ ये ट्रेड हम ऑलरेडी कर चुके हैं एंड आफ्टर Trade Execution का ये अपना ये एक्सप्लेनेशन एक तरह की। जैसे डे टाइम फ्रेम पर हम जाएंगे, डे टाइम फ्रेम पर देखिए आपको फॉलिंग रोज पैटर्न दिखाई पड़ेगा। अगर हम इसको मार्क करते हैं तो देखिए वन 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 ये वाला सेकेंड एंड ये थर्ड। वॉल्यूम्स लगातार डाउन साइड की तरफ गिर रही हैं। हमारे लिए आज की थर्ड कैंडल इंपॉर्टेंट थी। अब अगर हम थर्ड कैंडल को मार्क करें तो यहाँ पर सीधे प्राइस पर आ जाते हैं। चलिए फिफ्थ की हम हाई मार्क कर लेते हैं, ये वाला एरिया देखिए ब्लू लाइन है। अभी वापस से हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर चलते हैं। एक चीज़ देखेंगे कि इस जो कल की हमारी कैंडल्स के हाई पर प्राइस ने किस तरह के रिएक्शंस दिखाए हैं। जैसे कि देखिए अगर हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं, चलिए इसको देखिए वन टू, दो रिजेक्शंस यहाँ पर मिले, टू, इसके बाद में अगेन प्राइस ऊपर की तरफ गया, नीचे गिरा, दो रिजेक्शंस यहाँ पर, अगेन प्राइस अप साइड की तरफ एंड फिर से टू रिजेक्शंस। मतलब जितना भी हो रहा है प्राइस गिर रहा है उस लेवल से और आज ब्रेकआउट कर देने के बाद में सीधे ही ऊपर की तरफ चला गया। इन सारी मार्किंग्स को हम लोग रिमूव करते हैं एंड यहाँ पर ये पूरा जोन बना है, इसको हम डिलीट करते हैं एंड कुछ एक higher high, higher highs and higher lows को हम मार्क करेंगे इस जगह पर। इसको स्टार्टिंग से अगर करते हैं तो आज की जो नाइन फिफ्टीन की कैंडल का low high low high and price यहाँ से देखिए डब्लू पैटर्न्स में नीचे की तरफ गिर गया। अभी डब्लू पैटर्न्स वगैरह से तो हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते, बट अगर यहाँ पर आप गौर से देखोगे तो ये चौक मॉडल बना है अपना, चेंज ऑफ कैरेक्टर। अभी आगे की वीडियोस में एक एक चीज़ हम इसे एक्सप्लेन करेंगे। कल के पैटर्न्स को हम कैसे चौक में रीड करेंगे higher high and higher lows के अकॉर्डिंग। प्राइस ने काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिखा था। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। सो ये तो प्री लॉगिन है। चलिए सो पोजीशन बुक देखते हैं। ओवरऑल देखिए आज का प्रॉफिट कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं है, nine thousand nine hundred and twenty rupees का प्रॉफिट है। हमने शायद थर्सडे को एक ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था जिसमें ठीक ठाक प्रॉफिट हुआ था। कल हमने ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया क्योंकि मार्केट ठीक ठाक नहीं लगी थी। सो आज मंगलवार का दिन है और आज हमने ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया। ऑर्डर बुक में चलेंगे। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हैं टोटल फोर हंड्रेड क्वांटिटीज़ के साथ हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। Two double six seven point two zero पर अपनी एंट्री थी। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाया था थ्री सिक्स फाइव नाइन पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ था एंड टारगेट्स वगैरह भी थ्री सिक्स नाइन टू के पास अपने बुक किया। हालांकि प्राइस और भी ऊपर गया था बट उस जगह पर हम यहाँ से निकल चुके थे। सो ओवरऑल ये अपना आज का ट्रेड था। देखिए एक सिंपल प्राइस एक्शन के साथ में, क्योंकि बजाज ऑटो को भी हमने हमारी जो फिक्स्ड वॉच लिस्ट है उसके अकॉर्डिंग हमने निकाला था, क्योंकि फॉलिंग रोज पैटर्न्स हमको फॉर्म हुए थे एंड एक ठीक ठाक मूवमेंट की उम्मीद थी, लेकिन जित जिस हिसाब से मूवमेंट की उम्मीद में थे उतना बड़ा मूवमेंट हुआ नहीं। सो जिस वजह से आज का जो प्रॉफिट थोड़ा सा लो प्रॉफिट वन इस टू, टू पॉइंट फाइव या थ्री के समथिंग होगा। So nine, nine thousand nine hundred के अराउंड का प्रॉफिट था, जिसमें से तीन साढ़े तीन सौ या चार सौ रुपये की अपनी ब्रोकरेज जाएगी एंड ये मान के चल सकते हैं कि नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड का प्रॉफिट आएगा। सो वापस से चार्ट के ऊपर चलते हैं, एक एक चीज़ अभी डिस्कस करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा and comment. As usual day time frame से हम लोग शुरुआत करेंगे। डे टाइम फ्रेम पर देखिए अपने पास एक पैटर्न बना था falling rose. Falling rose is nothing but एक सपोर्ट का एरिया या फिर हम कहें कि रेजिस्टेंस का एरिया काफ़ी स्ट्रॉन्ग ये तैयार कर देता है। एक ट्रेड एग्जीक्यूट अगर हमें करना होता है तो वहाँ पर अगर हमें फॉर्मेशंस मिलती हैं और अपनी स्टडी, अपने जो टेक्निक्स है उसके अकॉर्डिंग अगर हम इसको यूज़ कर ले जाते हैं तो बहुत पावरफुल एक ट्रेड सेटअप अपना बन जाता है। जैसे कि देखिए इन थ्री कैंडल्स के बारे में एक डिटेल्ड वीडियो हमने बनाया हुआ है, कई बार हमने इसके ऊपर ट्रेड भी एग्जीक्यूट करके दिखाया है, फ्री में वो वीडियो अवेलेबल है, उसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में शो कर देंगे, आप वहां से क्लिक करके सिंपली उस वीडियो को देख लेना, बहुत सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। अगर होते हैं कुछ डाउट्स इस वीडियो को देखने के बाद तो, अदरवाइज सेकेंड चीज़ उस सिस्टम को पूरी अच्छी तरह से अगर आपको समझना है तो वो आप वीडियो क्लिक करके देख सकते हो, काफ़ी हेल्पफुल है, आपकी मदद ही उससे होगी। आगे बढ़ते हैं। आज के लिए हमारी जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल थी फिफ्थ ऑफ दिसंबर यानी कि मंडे की कैंडल थी। कल भी देखिए क्या है कि प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा तो है बट लेस वॉल्यूम के साथ प्राइस नीचे की तरफ आया था। इसने क्या किया, अपना एक रेजिस्टेंस जोन बनाया। रेजिस्टेंस जोन बनाने के बाद में हुआ क्या है, सेकेंड ऑफ दिसंबर को जो हमारा प्राइस गिरा था सेम पॉइंट पर प्राइस ने सपोर्ट लिए थे। एक चीज़ देखिए आपके मन में ये आएगी कि ये फॉलिंग रोज तो अभी फॉर्म हुआ है ना, हम इस वाली कैंडल को कैसे, जबकि फॉलिंग रोज में हमने फिफ्थ दिसंबर की कैंडल का हाई मार्क किया है, ये तो हमें फिफ्थ दिसंबर को पता चला ना कि यहाँ पर ये ब्लू कलर की कोई एक लाइन है, तो इस ब्लू वाली लाइन के पास में हम प्रीवियस डे की कैंडल को कैसे रीड करें, समझ पा रहे हैं इस बात को। मतलब अगर एक तरह से आप देखो तो ये लाइन, ये ब्लू वाली लाइन अगर इसका प्राइस हम देखें 3672 है। अब ये 3672 का प्राइस तुमको फिफ्थ ऑफ दिसंबर को पता चला ना कि ये मार्किंग हमारे पास आएगी कब, ये तो आएगी ना फिफ्थ दिसंबर को। लेकिन एक चीज़ देखिए, अगर हम किसी भी स्टॉक को ट्रेड करना चाह रहे हैं, मन में तो यही रहता है ना फ्यूचर में, फ्यूचर इन द सेंस आने वाले समय में, क्योंकि जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है maybe one hour, two hour, three hour, basically जो अपना ट्रेड होता है थ्री आवर या थ्री एंड हाफ आवर या फोर आवर तक हम लोग उसको होल्ड करते हैं। तो ऐसा मान करके चलते हैं कि आने वाले टाइम में यानी कि थ्री आवर या फोर आवर तक प्राइस हमारे इस लेवल को रिस्पेक्ट करेगा। रिस्पेक्ट करेगा इसका मतलब ये भी होता है कि प्रीवियस डेज में प्राइस ने आपके लेवल को कितना रिस्पेक्ट किया है एज अ सपोर्ट या फिर एज अ रेजिस्टेंस। यही हमारे कहने का मतलब है कि हमें मालूम है कि फिफ्थ ऑफ दिसंबर एक रेजिस्टेंस है, फिफ्थ ऑफ दिसंबर का हाई अगर वो रेजिस्टेंस है तो पास्ट में कितनी कैंडल्स ने उसको रिस्पेक्ट किया है। आप यही चीज़ देखिएगा, फिफ्थ ऑफ दिसंबर का हमने यहाँ पर हाई मार्क कर लिया अपना ब्लू लाइन। अब हम सीधे चलेंगे अपने लोअर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर देखिए 3672 पर प्राइस ने किस तरह के रिजेक्शंस दिखाए हैं, देख पा रहे हैं ना, एग्जैक्ट उसी लेवल से हमारा प्राइस नीचे की तरफ गिरा। सिर्फ ब्लू लाइन के ऊपर अपनी नजर रखिएगा, काफ़ी सारी लाइन से अगर स्किप करके आप वीडियो देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें छूट जाएंगी। आराम से कॉन्सेंट्रेट होकर के समझने की कोशिश कीजिए। अब देखिए ब्लू वाली लाइन को ब्रेक करके प्राइस हमारा कैसे नीचे गिर गया सेकेंड दिसंबर को, है ना। अगेन सेम लेवल पर रेजिस्टेंस, फिर से प्राइस नीचे, फिर से वहीं पर रेजिस्टेंस, फिर से प्राइस नीचे। ये फिफ्थ की कैंडल है, फिर से देखिए प्राइस ऊपर की दिशा में गया, फिर नीचे, फिर से ऊपर, फिर नीचे। मतलब प्राइस 3672 को रिस्पेक्ट कर रहे हैं ना। अब अगर आज हमें ट्रेड करना है तो आज मार्केट किस तरह से वहां पर रिजेक्शन शो कर रही है, इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड हो जाती है। क्लियर है? ये पहली चीज़ कि डे टाइम फ्रेम के लेवल को किस तरह से हम लोगों ने देखा।
ठीक है, अब दो तरीके होंगे। एक जो हमने बताया था आपको कि ब्रेकआउट होने से पहले किस तरह से हम लोग स्टॉक को एनालाइज कर सकते हैं, यानी कि ब्रेकआउट होने से पहले की मार्केट स्ट्रक्चर्स कौन-कौन से फॉर्म करती है, उसके इंटरनल स्ट्रक्चर्स, मेन स्ट्रक्चर्स और आउटर स्ट्रक्चर्स किस तरह से काम करते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर ये ब्लू वाली लाइन है, लेकिन आप देखोगे जो Trade Execution का हमारा प्राइस है three six six seven point two zero का है। अभी आपने, अ, जो ट्रेड बुक है वहाँ पर देखा होगा three six six seven two, three double six seven point two zero का हमारा ट्रेड स्ट्रक्चर है। मतलब यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। तो यहाँ पर क्यों किया, जबकि रेजिस्टेंस एरिया तो मेरा ये वाला है ना। इस चीज़ को समझिए। देखिए यहाँ से मार्केट कहीं नीचे की दिशा में गिरी, वॉल्यूम्स के ऊपर भी नज़र रखिएगा, प्राइस हमारा ऊपर से यहाँ पर आया। अब देखिए हो क्या रहा है, प्राइस अपने लोज को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर रही है। अभी ये जो हमने लाइन स्ट्रोक की इसको देखिएगा, प्राइस नीचे, ये जस्ट हमने क्या किया है, लोअर लो और लोअर हाइस को मार्क किया है। अब देखिए क्या है कि यहाँ से प्राइस ने लो ब्रेक किया, लो ब्रेक किया एंड इसके बाद में प्राइस ने अपने लोज को प्रोटेक्ट करना स्टार्ट कर दिया और यहाँ से हाइस को ब्रेक किया। हम क्या करेंगे, जो फर्स्ट हाई मार्केट ने ब्रेक किया है इसके कुछ रूल्स भी हैं। रूल्स इन द सेंस कि higher high and higher lows या फिर लोअर लो लोअर हाइस को हम लोग मार्क कैसे करेंगे। मार्केट जब अपने कैरेक्टर्स को चेंज करती है, यानी कि चेंज ऑफ कैरेक्टर होते हैं। प्राइस देखिए आपका lower low lower, lower low lower high lower low lower high लगाते हुए नीचे की तरफ गिर गया, बट यहाँ से इसके अंदर चेंज ऑफ कैरेक्टर स्टार्ट हुआ कि जो मार्केट अभी हमको डाउन साइड के मूव शो कर रही थी, यहाँ पर इसके कैरेक्टर्स चेंज हो गए, प्राइस अपने लोस को ब्रेक कर रही थी। प्रीवियस में भी अगर हम इसके पहले के चार्ट्स को देखेंगे तो मार्केट अपने लोस को ब्रेक कर रही है, बट यहाँ पर हाइस प्रोटेक्ट हो रहे थे, हाइस प्रोटेक्ट हो रहे थे, बट प्राइस जब नीचे की दिशा में आया तो यहाँ से इसने अपने हाई को ब्रेक कर दिया। समझ रहे हैं ना, हमने लाइंस तो मार्क कर ली, हो सकता है ये लाइन हमारी गलत भी हो, हमारा काम मार्क करने का है, वो लाइन हमारी सही है या गलत ये डिसाइड मार्केट करेगी। यहाँ पर देखिए हमने जैसे मार्किंग की तो प्राइस हम देख रहे हैं कि इसी जगह पर आकर के रुक गया है आपका, है ना, प्राइस सपोर्ट ले रहा है सेम लेवल पर। और यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, मार्केट ने अगेन हमारा एक नया जो स्विंग था इसको भी ब्रेक कर दिया। जैसे कि ये हाई, ये हाई को मार्केट प्रोटेक्ट करते हुए चली आ रही थी ना, तो सबसे पहला जो हाई ब्रेक हुआ था वो ये वाला था। अब जो लेटेस्ट हाई लगा वो ये वाला था। ये वाला जो हाई इसने प्रीवियस हाई को ब्रेक किया और मार्केट क्लोज होते होते इसको भी ब्रेक कर गई और यहीं पर इसने क्लोजिंग कर दी। आई होप कि इतना क्लियर हुआ होगा। ये कल के मार्केट के स्ट्रक्चर्स और कल का चेंज ऑफ कैरेक्टर है। अब कल के चेंज ऑफ कैरेक्टर्स में आज की शिफ्टिंग किस तरह से हो रही है, मतलब कल के चेंज ऑफ कैरेक्टर को मार्केट आज किस तरह से कंटिन्यू करने की कोशिश कर रही है। अब ये हमारा सपोर्ट का एरिया बन गया ना। आज की मार्केट ने देखिए क्या किया है, ये हमारी तीनों लाइंस वन एंड टू, ये दो जो लाइंस है हमारी, ये प्राइस का सपोर्ट एरिया है।
इसने क्या किया कि यहीं सेम लेवल से सपोर्ट लिया। देखिए ऐसा हो सकता है कि आप कंफ्यूज हो जाओ, बहुत कंसंट्रेट होकर के देखने की चीज़ है। कोई एंटरटेनमेंट वीडियो तो है नहीं कि हम आपको एंटरटेन कर रहे हैं। कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जिस तरह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करें या live मार्केट के अपना जो एक्सपीरियंस है वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और कोई भी अगर आप अच्छी चीज़ ढूंढ रहे हो, सर्च करना चाह रहे हो, सीखना चाह रहे हो, समझना चाह रहे हो, तो वो इतनी आसानी से नहीं आएगी कि कोई भी आए और एंटरटेनमेंट के वे में आपको समझा के चला जाए। तो कोशिश हमें बस यही करनी है, हमारा भी अपना पर्सनल जो व्यू है, अगर हम कोई भी आपका दस मिनट भी अगर ले रहे हैं तो वो वेस्ट ना हो। class में कई बार होता है कि फोर्टी मिनट की class या फोर्टी फाइव मिनट का फर्स्ट वो होता है, तो मे भी हो सकता है कि फोर्टी मिनट की class आपके थर्टी मिनट या थर्टी फाइव मिनट की ही चले, लेकिन जब वो class चलेगी तो ये होगा कि वो थर्टी फाइव मिनट आपके वेस्ट नहीं होने चाहिए। फिर सेम चीज़ यहाँ पर भी है, अगर दस मिनट का या पंद्रह मिनट का कोई वीडियो हम आपके लिए रेडी कर रहे हैं तो उसका कुछ आउटपुट निकलना चाहिए, वरना हमें हमारे लिए तो आसान है ना कि हम पंद्रह मिनट का वीडियो बनाने के बजाय पाँच मिनट का वीडियो बना करके और जल्दी जल्दी कुछ भी बोल करके निकल जाए, आपको तो मज़ा ही आएगा ना। जैसे आप ये वाला वीडियो देख रहे हो वैसे ही हो सकता है जो हम पाँच मिनट का वीडियो बना वो भी देखो, लेकिन अपनी तरफ से हमारी पूरी कोशिश ये रहती है कि जब भी आप मेरा वीडियो देखो या दस पंद्रह बीस मिनट का जितने भी मिनट का हम वीडियो बना रहे हैं ना, उससे कुछ आउटपुट निकले। कुछ भी अगर आपका क्वेश्चन वगैरह है या कोई डाउट रहता है तो उसको कमेंट कर दिया कीजिए, तो उसका रिप्लाई आपको मिलेगा। यहाँ से अपने एनालिसिस को हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। जैसे कि ये जो ब्लू लाइन आप देख रहे हो ना, ये हमारी डे टाइम फ्रेम का लेवल है, ये डे टाइम फ्रेम की लाइन है, और नीचे की जितनी भी लाइन है ये हमारी लोअर टाइम फ्रेम की लाइन है। अच्छा, अभी इस ब्लू वाली लाइन को मत देखिए, सिर्फ लोअर टाइम फ्रेम्स की लाइन को देखिए। ये जो ब्लैक वाली लाइन है इसको थोड़ा सा इग्नोर करेंगे हम लोग। अब यहाँ पर देखिए प्राइस क्या कर रहा है, हाई को ब्रेक किया, अपसाइड, प्रोटेक्शन, अगेन अपसाइड। क्या हो रहा है, लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस के स्ट्रक्चर्स चेंज हो रहे हैं, मतलब चेंज ऑफ कैरेक्टर दिखाई पड़ रहे हैं। प्राइस अपने स्ट्रक्चर्स को बुलिश वे में कन्वर्ट कर रहा है। प्राइस ने यहाँ पर फिर से एक लो लगाया और आज की मार्केट ने क्या किया, एग्जैक्ट हमारे डे टाइम फ्रेम के लेवल से टच हो गया। इस ब्लू वाली लाइन को देख, मतलब ब्लू वाली लाइन को टच करने से पहले प्राइस ने लोअर टाइम फ्रेम पर, या फिर यूं कहें कि ब्लू वाली लाइन के नीचे लोअर टाइम फ्रेम पर अपने स्ट्रक्चर्स चेंज करने स्टार्ट कर दिए थे। जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ निकला, आज की मार्केट स्टार्ट हुई, वैसे इसने यहाँ का मूव दिखा दिया। अब हम लोग एक दिन पहले से देखें कि प्राइस अपने स्ट्रक्चर्स चेंज हुए। आज की प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा सकता है फिर लो साइड की तरफ जा सकता है। अगर हमें इसको बाई करना है तो हम कोशिश यही करेंगे कि प्राइस इस ब्लू वाली लाइन के पास में हो जहां से हम बाई करें। आज की आप ये वाली कैंडल देखिए, दस बजकर पचपन मिनट की कैंडल जिसने अप साइड की तरफ यहाँ पर क्लोजिंग कर दी थी और मार्केट सीधे नीचे की तरफ गिर गई। अब जितनी भी लाइन्स है इन सबको हम रिमूव कर देंगे। आई होप कि क्लियर हुआ होगा कि प्राइस ने मॉर्निंग में इस वाली कैंडल ने क्लोजिंग कर दी थी ब्लू वाली लाइन के ऊपर, है ना। अब चेंज ऑफ कैरेक्टर ने देखिए आज एंट्री लेने में हमारी किस तरह से मदद की। एक जैसे ये हमारा लो हो गया, एक ही हो गया हाई, अगेन लो, एक हाई और प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। सेलिंग तो हम करेंगे नहीं क्योंकि कल से मार्केट हमको बुलिश लग रही है लोअर टाइम फ्रेम के अंदर, क्योंकि उसने अपने लोज को अप साइड की तरफ शिफ्ट किया और हाइज को ब्रेक किया है। और मॉर्निंग की 9:15 की कैंडल के ऊपर मार्केट आज शिफ्ट हुई है, मतलब कि इसने क्लोजिंग दिखाई, एक सस्टेनेबिलिटी दिखाई। अब प्राइस ने जैसे ही नीचे की तरफ मूव दिखाया, देखिए इसने क्या किया, एक लो फॉर्म किया। ये समझ पा रहे हैं ना, इसने एक लो बनाया। अब अगर मार्केट को नीचे की तरफ गिरना है तो फिर ये गिर जाए, अगर गिरती है तो फिर हम शॉर्ट सेलिंग नहीं करेंगे। बट जैसे ही प्राइस नीचे की तरफ आया, इसने अप साइड की तरफ एक मूव दिखाया, है ना। यहाँ पर प्राइस ने क्लोजिंग की, अगेन प्राइस हमारा नीचे की दिशा में। ये समझ पा रहे हैं ना, ये जो सपोर्ट मार्केट ने ब्रेक किया, अब यही सपोर्ट बन गया रेजिस्टेंस। प्राइस ने फिर से इस वाले पॉइंट पर जाकर के एक रिट्रेसमेंट ले ली। यहाँ पर हुआ क्या कि सेम जगह पर आकर के हमने एक मूव देखा, क्योंकि देखिए फिर से हम बता रहे हैं, कल से प्राइस हमारा बुलिश है, आज प्राइस ने एक लो लगाया, इसको गिरना है तो ये गिर जाए। सपोर्ट ब्रेक किया ये वाला और प्राइस वापस से अपसाइड की तरफ चला गया और यहाँ पर इसने सपोर्ट स्टार्ट कर दिया। अब अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो ये जगह सबसे बेस्ट हो सकती है ना ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। और हमें एक चीज़ का बेनिफिट मिल जाएगा कि डे टाइम फ्रेम की जो कैंडल है, बुलिश, अ, ब्लू वाली जो लाइन है, हमें इसका ब्रेकआउट देखने को मिल जाएगा और उसकी एंट्री हम पहले से ही बना सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो प्राइस के अंदर एक अच्छा मूव हमें देखने को मिलेगा। अब वॉल्यूम्स ने देखिए क्या किया है, जैसे ही प्राइस हमारा हमारे लेवल के पास में पहुंचता है, यहाँ पर सेलर्स की वॉल्यूम कम हो रही है, दिख रहा है प्राइस तो नीचे आ रहा है अपने लेवल से, बट वॉल्यूम्स नीचे की तरफ जा रही हैं और प्राइस जब अप साइड की तरफ जा रहा है तो वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। यहाँ पर देखिए कितनी वॉल्यूम आई है और वापस से देखिए इस वाले पॉइंट पर प्राइस हमारा सपोर्ट ले लेता है, है ना। ये चीज़ हमने इसका एग्जांपल हमने आपको एक दो बार दिया है कि अगर आप किसी एक दिशा में लगातार रन करो, स्पीड में रन करो, और अगर आपको टर्न होना है तो आपकी जो स्पीड है वो रुकेगी, वो कम होगी, आप सेम स्पीड में टर्न नहीं कर सकते, आप गिर जाओगे। तो वैसे ही मार्केट करती कि यहाँ पर देखिए क्या हुआ है कि प्राइस जैसे ही अपने सपोर्ट पर आया, जैसे ही प्राइस अपने सपोर्ट पर आया, इसके अंदर वॉल्यूम्स कम हो गई और फिर से देखिए ब्रेकआउट स्टार्ट हो गए वॉल्यूम्स के। समझ में आया ना? ट्रेड जो हमने एग्जीक्यूट किया, हमारी ये वाली जो कैंडल है, ब्लैक वाली कैंडल, जस्ट इस वाली कैंडल के हाई के पास में हमने अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था बाई साइड की तरफ, ये वाला एरिया। इस लाइन को हम लोग डिलीट कर देते हैं और जो स्टॉप लॉस हमने लगाया था इस स्विंग के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगा दिया था। ये जो ब्लैक वाली आप कैंडल देख रहे हो ना, ये बड़ी सी कैंडल, ये एक्चुअली हमारी मदर कैंडल थी, मतलब सपोर्टिव एरिया। अब अगर मार्केट इसके नीचे गई तो यहाँ तो स्टॉप लॉस लगाया मेरा चला जाएगा। हम यही स्टॉप लॉस अपना इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे भी लगा सकते थे, लेकिन थोड़ा सा बफर दे करके हमने अपना स्टॉप लॉस इस बड़ी वाली कैंडल, बड़ी वाली वॉल्यूम के नीचे लगा दिया।
आई होप कि चेंज ऑफ कैरेक्टर आपको समझ में आया होगा। इसको देखिए, और अगर हम सिंपल लैंग्वेज में समझाएं तो प्राइस क्या करता है, लो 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 लो। इसने क्या किया, लोअर लोस और लोअर हाइज लगाए। अब प्राइस को जब अप साइड की तरफ जाना तो ये क्या करेगी, ये जो सपोर्ट मार्केट ब्रेक करके नीचे की तरफ आई ना, इसी सपोर्ट पर प्राइस हमारा सपोर्ट लेगा। अगेन अप साइड की तरफ, अगेन अप साइड की तरफ। तो ये वाले जो पॉइंट्स हैं ना, इस पर आकर के मार्केट रुकती है, ठहरती है, और ये कहलाता है चेंज ऑफ कैरेक्टर। मतलब कि जो प्राइस हमारा बियरिश था, अभी इसके कैरेक्टर्स में चेंज हुआ है और प्राइस यहाँ से हमारा टर्न हो रहा है। हो सकता है कि प्राइस हमारा यहाँ से गिर जाए। उस कंडीशन में दो चीज़ होंगी, या तो आपके एनालिसिस के अकॉर्डिंग आप वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे नहीं, या फिर करोगे तो स्टॉप लॉस जाएगा। एनालिसिस स्ट्रांग होनी चाहिए। कोई भी स्टॉक जो आप ट्रेड करो, ऐसा नहीं कि कल से आप चेंज ऑफ कैरेक्टर देख करके ही ट्रेड एग्जीक्यूट करने लगे। इसका तरीका होता है, देखिए जिस सिस्टम से या जिस स्ट्रेटजी के साथ आप काम कर रहे हो उसमें ये चीज़ अगर आप ऐड कर देते हो तो कितना हेल्प करेगी, है ना। पहले इसकी प्रैक्टिस होगी, उसके बाद में इस सिस्टम को कंटिन्यू करोगे। अगर ये सिस्टम आपको सूट करता है तो, अदरवाइज लीव इट। जिस तरीके से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि पहले ही दिन आप उस सिस्टम से ट्रेड एग्जीक्यूट करने लग जाओ। सो इस तरह से इसे प्रोफेशनल वे के साथ हम लोगों को काम करना होगा और इसी तरह से हम लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करने होंगे। कोई भी छोटे से छोटा भी ट्रेड अगर एग्जीक्यूट करना हो, पूरी एनालिसिस उसके ऊपर आप कीजिए और एनालिसिस करने के बाद में ही कोई ट्रेड एग्जीक्यूट। अब देखिए यहाँ पर कल से हमें चेंज ऑफ कैरेक्टर नजर आ रहे थे ना, और लास्ट मूवमेंट तक प्राइस ने अपने मूव्स को अप साइड की तरफ ही शिफ्ट किया और फिर इस जगह पर आकर के कहीं हम लोगों ने अपना जो टारगेट था उसको बुक कर लिया। 3690 पर भी बुक कर सकते थे, लेकिन मूव्स बड़े-बड़े हो रहे थे ना, सो 3692 के पास में जितना भी था प्रॉफिट हमने निकाल दिया। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। तब तक के लिए good bye and we will meet again.